हेलो एवरीवन, दोस्तों आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ शिक्षा के ध्रुव, शिक्षा के पक्ष, एस्पेक्ट्स ऑफ education. तो ये बड़ा कंफ्यूजेबल टॉपिक है कि शिक्षा द्विध्रुवीय प्रक्रिया है या त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है, द्विध्रुवीय किसने कहा है, त्रिध्रुवीय किसने कहा है और इसमें कौन-कौन से पक्ष होते हैं। तो ये अलग-अलग किताबों ने बहुत कंफ्यूजन फैला दिया है। उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो इस वीडियो बहुत छोटा सा है, बस ध्यान से आप देखिएगा तो और आपका पूरा कंफ्यूजन आज खत्म होने वाला है। तो चलते हैं टॉपिक की ओर, शिक्षा का त्रिध्रुवीय पक्ष। तो सबसे पहले इसका देखते हैं कि शिक्षा के विषय में कोई शिक्षा शास्त्री एक मत नहीं है, क्योंकि इसमें अलग-अलग विवाद होते रहे हैं। एक जॉन एडम नाम से हैं, इनको Adams भी बोला जाता है, जॉन एडम भी है, बुक में लिखा हुआ, कंफ्यूज ना हो। यह इन्होंने द्विध्रुवीय प्रक्रिया मानी है, शिक्षा के दो ध्रुव माने हैं इन्होंने। इनके आधार पर एक शिक्षक होता है और दूसरा शिक्षार्थी होगा और इनके बीच में शिक्षा का आदान प्रदान होगा। ये ऐसा माना है जॉन एडम ने। द्विध्रुवीय प्रक्रिया के प्रतिपादक John Adams हैं। अगर आपका एक नंबर का दो नंबर का क्वेश्चन आ जाता है, दोनों के मध्य शिक्षा चलती है, किसने कहा है? जॉन एडम ने। अब आते हैं John DV के। John DV ने भी इसे द्विध्रुवीय प्रक्रिया माना है। इसके अनुसार प्रक्रिया के दो अंग होते हैं। तो द्विध्रुवीय किसने माना है? सबसे पहले जॉन एडम ने। इन्होंने दो पक्ष रखे। डीवी ने कौन सा रखा? मनोवैज्ञानिक और सामाजिक, दो पक्ष इन्होंने रखे, इसलिए इन्होंने इसको द्विध्रुवीय माना। जबकि सब किताबों के अंतर्गत लिखा हुआ है कि John DV ने त्रिध्रुवीय माना है, माना है, लेकिन अभी कंफ्यूजन दूर होगा, इसके लिए पूरा वीडियो देखते रहिए। तो मनोवैज्ञानिक पक्ष और सामाजिक पक्ष, दो पक्षों को लेकर जब शिक्षक और शिक्षार्थी के मध्य प्रक्रिया चलती है, उसको John DV ने द्विध्रुवीय माना है। ठीक, अब एक तीसरे विद्वान और बीच में आते हैं, उनका सुनिए जरा सा कि ये राइबर नाम के विद्वान आते हैं। एक तीसरे विद्वान और बीच में आते हैं, इनका नाम है राइबर्न। इन्होंने द्विध्रुवीय प्रक्रिया की पूरी थ्योरी समझने के बाद उसको नकार दिया और कहा कि नहीं, ये त्रिध्रुवीय है। अब यहाँ से फिर कंफ्यूजन शुरू होता है। बहुत सारी किताबों में त्रिध्रुवीय को राइबर नहीं John DV के नाम लिखा हुआ है, तो सभी छात्र इसको John DV कर देते हैं, जो कि गलत हो जाता है। वास्तव में ये प्रक्रिया त्रिध्रुवीय राइबर्न के नाम है। तो त्रिध्रुवीय प्रक्रिया किसने कही है, किसने प्रतिपादित किया है, तो आपको राइबर्न पर टिक करना है, तो ये ध्यान रखें। उसके अनुसार शिक्षा के तीन ध्रुव होते हैं, शिक्षार्थी, शिक्षक और पाठ्यक्रम। ऊपर वाले में तो ये था कि शिक्षक पढ़ाएगा और शिक्षार्थी पढ़ेगा, लेकिन क्या पढ़ेगा और क्या पढ़ाएगा ये समस्या है। तो इस समस्या का निदान किया राइबर्न ने। तो यहाँ शिक्षक, शिक्षार्थी पाठ्यक्रम को पढ़ेंगे और पढ़ाएंगे, ये यहाँ पर पूरा हुआ आपका। तो ये आपको दिमाग में क्लियर हो गया होगा कि त्रिध्रुवीय, आपको क्लियर हो गया होगा कि त्रिध्रुवीय रायबर्न ने कहा है, ना कि John Dewey. हाँ, John Dewey ने इस मत को आगे बढ़ाया है, इस मत से सहमत हुए हैं और अपना जो द्विध्रुवीय वाला था, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक, उसके अलावा उन्होंने त्रिध्रुवीय को भी प्रतिपादित किया है। तो अनेक किताबों में जो लिखा हुआ है वो गलत नहीं है, सही है, लेकिन लेकिन ध्यान दीजिए, जब त्रिध्रुवीय की बात आ जाए तो रायबर्न को ही आपको लगाना है। रायबर्न के इन ध्रुवों के सामान्य औपचारिक शिक्षा का बोध होता है। हम शिक्षा के इन तीन ध्रुवों को उनके व्यापक रूप में अभिव्यक्त करना चाहें तो इस प्रकार लिखेंगे। एक सीखने वाला शिक्षार्थी, सीखने के साधन और सीखने की सामग्री। सीखने के साधन के अंतर्गत सभी चीज़ आ जाएँगी, चाहे विद्यालय हो या शिक्षक हो, सारी चीज़ आ जाएँगी और सीखने की सामग्री के अंदर पूरा पाठ्यक्रम आ जाए। उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको एक बार सार और समझा देता हूँ दस सेकंड में। अगर आपको द्विध्रुवीय आ जाए तो John Adams करना है। John Dewey का कंसेप्ट इतना है, ध्यान रखना। उन्होंने शिक्षक शिक्षार्थी नहीं कहा, उन्होंने मनोवैज्ञानिक और सामाजिक कहा है। त्रिध्रुवीय आ जाए तो आपको रायबर्न को करना है, और अगर उसमें रायबर्न नहीं है ऑप्शन में तो आपको John Dewey को करना है, ये ध्यान रखना। तो पहले नंबर पर रायबर्न रहेंगे, अगर वहाँ नहीं है तो John Dewey भी स्टिक कर सकते हैं, सही माना जाए, लेकिन वास्तव में ये प्रक्रिया रायबर्न की है। इसी तरह से कंफ्यूजन दूर करते रहेंगे आपके। अलग-अलग किताबें हैं, अलग-अलग राइटर हैं, सबको अलग-अलग लिख रहे हैं, थोड़ा सा स्पष्ट आप पढ़िएगा, आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। इसी तरह से और भी आपके लिए वीडियो आते रहेंगे। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए और बने रहिए मेरे साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने मित्रों को ज़रूर शेयर कर दीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।